दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं फेडरल बैंक स्टॉक के बारे में। तो शुरू करते हैं आज के 15 मिनट चार्ट की। मैं बात करता हूं, करीबन एक परसेंट की गिरावट हमें देखने को मिली है। एक सौ बयालीस रुपये पर यहां पर क्लोजिंग स्टॉक ने बनाकर दिखाई। वन डे चार्ट की अगर मैं बात करता हूं, यहां पर भी गिरावट स्टॉक में जारी है। देखिए, अगर यही गिरावट जारी रहती है, नीचे की तरफ एक सौ तीस रुपये का एक सपोर्ट लगाकर चल सकते हैं। इस सपोर्ट का पूरा ध्यान रखना है। अगर इसको भी ब्रेक करके स्टॉक नीचे जाता है और निचले लेवल्स दिखा सकता है। लेकिन बात करें टारगेट्स की, यहाँ से अगर वापस रिकवरी बनती है तो आने वाले ट्रेडिंग सेशंस में जो टारगेट स्टॉक अचीव करेगा वो है एक सौ पैंतालीस, एक सौ पचास तक के टारगेट्स दिखा सकता है अगर रिकवरी बनती है। लेकिन यहाँ पर अभी फ्रेश बाइंग, बाइंग को बिल्कुल अवॉइड करना है। वेट एंड वॉच की स्ट्रेटजी अपनाकर चल सकते हैं। जैसे ही बाइंग का मौका बनेगा हम एक वीडियो ज़रूर बनाएंगे। तो यही स्ट्रेटजी आपको अपनानी है फेडरल बैंक में। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।